अब बात कुछ खेलों की कर ली जाए दुनिया का सबसे बड़ा खेल महाकुम यानि उलम्पिक की शुरवात हो चुकी है भारत ने इस बार 117 खिलाडियों का दल भेजा है उम्मीद है कि टोक्यो उलम्पिक का रेकॉर्ड तूटेगा और भारत पैरिस उलम्पिक में मेडल ट है उन तक क्या संदेश पहुंचाया है यह सब कुछ आपको एक खास रेपॉर्ट में दिखाते हैं उलम्पिक में इंडिया पैरिस में मेडल भारत ये खिलाड़ी तयार मेडल्स की होगी बोचार आगाज हो चुका है उलम्पिक्स खेलों का पैरिस के सीन नदी पर उलम्पिक की उपनिंग सेरिमनी हुई तो तस्वीरें कवाही दे रही हैं कह रही है कि ये दृश्य अद्भुत है अविस्मरनी है अद्विती यह है ऐसा पहली बार हुआ जब उपनिंग सेरिमनी स्टेडियम के बजाए किसी नदी पर आयोजित की गई हो भारतिय दल की अगवाई पीवी सिंधु और शरत कमलने की सीन नदी की लहरों पर कश्टियों पर सवार परेड ओफ निशन्स में हिस्सा लिया पॉप स्टार लेडी गागा आया नाका मुका और सेलीना डायोन ने मनमुहक प्रस्तुतियां दी हर एक लम्हे को याद गार बना दिया दूसरी तरफ एफिल टावर पर कमाल की लेजर लाइट से पूरा पेरिस जगमगा उठा ऐसा लग रहा था मानो सिटी अफ लव ये कह रहा हो पेरिस ओलम्पिक में आपका स्वागत है 26 जून की रात जहां सेरिमनी से उलम्पिक का आगाज हुआ तो वही 27 जून से उलम्पिक्स में मेडल्स की जड़ी लगने की बारी आ गई लेकन उससे पहले बताते हैं कि भारत इस बार उलम्पिक्स में कितने खेलों में हिस्सा लेगा और उनमें कितने खिलाडी खेलेंगे भारत का 16 खेलों में खिलाडियों का पदारपन हुआ है भारत के 117 एथलीट्स मेडल्स की आस लेकर पहुँचे हैं शूटिंग के 15 एवेंट्स में 21 भारती खिलाडी और चरी के 5 एवेंट्स में भारतीय टीम बैडमिंटन में भारत कमाल करने को तैयार 6 बॉक्सर्स के मुकों पर निर्भर 6 गोल्ड मेडल्स हौकी की टीम से फिर होगी मेडल की दरकार गॉल्फ में पहले मेडल का इंतजार एथलेटिक्स का सबसे बड़ा दल दिलाएगा मेडल निरत चोपडा के थ्रो से भारत को गोल्ड की उम्मीद टेबल टैनिस में मनिका बत्रा और शरत से उम्मीद टैनिस में सुमित और रोहन बुपन्ना करेंगे दाविदारी पेश वेट लिफ्टिंग में मीराबाई चानू करेंगी कमाल ये भारत के वो खिलाडी हैं जिनसे उम्मीद है मेडल की पीएम मोदी ने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर भारतिय टीम को शुबकामनाई दी उन्होंने लिखा कि पेरिस उलम्पिक शुरू होने के साथ ही भारतिय टीम को मेरी शुबकामनाई हर एथलीट भारत का गौरव है आप सभी चमकें और खेल भावना की सच्ची भावना को समाहित करें साथ ही अपने असाधारन प्रदर्शन से हमें प्रिरित करें उधर पेरिस रवानगी से पहले भारतिय दल के हर एक खिलाडी का मनोबल बढ़ा हुआ है अपने प्रदर्शन से भारत को मेडल दिलाने के लिए तयार है भारत ने टोक्यो उलम्पिक में साथ मेडल जीते थे और ये भारत उलम्पिक का इतिहास में सरवश्रिष्ट प्रदर्शन है इस बार उम्मीद है कि खेल के महाकुम उलम्पिक में भारत अपने ही रिकॉर्ड को तोड़ कर मेडल टैली में दोहरे अंक तक पहुँच सकता है